नमस्कार हम सब को हमारे जीवन में मनी, वित, धन या लक्ष्मी चाहिए उसको कैसे प्राप्ट किया जाए अगर वो अमें समझ ना हो ऐसी लक्ष्मी या ऐसा धन जो कॉंस्टन्ट हमारे पास रहे हमको कभी भी छोड़के न जाए और हमारी लाइफ में इंबाइब करे, वो अगर हमें समझ ना हो तो उस तरह के धन को सास्तरों में लक्ष्मी कहा गया है अब लक्ष्मी चाहिए तो क्या हमारे पास होना चाहिए वो समझने के लिए हमें हमारे पौरानिक ग्रंथों की तरफ द्रश्टिपात करना होगा और जब हम हमारे माइथोलोजिकल बुक्स को देखते है हमारी पौरानिक कथाओं को देखते है तो एक बास समझ में आती है कि जब समुद्रमंथन हुआ तब लक्ष्मी जी प्रगट हुई थी अब यदि हमें ये समझ ना हो तो हमें हमारा ध्यान ले जाना पड़ेगा शिर्मत भागवद पौरान में शिर्मत भागवद पौरान में एवं कई पौराणों में समुद्रमंथन की बात आती है यहाँ पर मैं भागवद पौरान का रेफरेंस देना चाहऊँगा और इसलिए भागवत पुरान की बात करता हूँ हुआ यूँ कि जब लक्षमी जी का प्रागट्य होता है तब उनका विभा किसके साथ किया जाए उसके बारे में शिमत भागवतम में विशत साथ से बात की गई है आपको जानके आश्यर होगा कि स्वयम लक्षमी जी वहाँ पर जितने भी प्रधान असूर और प्रधान देव उपस्तित थे उन सब को वह टेस्ट करती है उनके पास किस तरह की कॉलिटी से उनको वह खुद चेक करती है और उसके बाद वह डिसाइड करती है कि ऐसा व्यक्ति कि जिसको मेरे में इंट्रेस्ट ही नहीं है जो मनी माइंडेड नहीं है जो पैसों के पीछे नहीं भागता है ऐसा व्यक्ति और जिसके अंदर पहले से ही बहुत सारी गुड कॉलिटीस अल्रेडी है जिसके अंदर सु मंगल और शुब कॉलिटीस पहले से ही है वैसे व्यक्ति विश्लू की में चॉइस करती हूँ तो लक्षमी जी यहां पर यह कहती है कि ऐसा व्यक्तित्व कि जिसके अंदर पहले से ही गुड कॉलिटीस है और जो मनी के पीछे नहीं भागता वैसे विश्नु को मैं अपना पती पसंद करती हूँ आप शिमत भागवत का यह सुत्र देखे सु मंगालह कश्य नते कांग्चते ही माम आज भी जब हम बहुत प्रसिद नारायन का या लक्ष्मी जी का फोटो देखते है पौरानिक चित्र देखते है तो हम यह देखते ही है कि वहाँ पर विश्नु भगवान से शशया पर सो रहे है और लक्ष्मी जी उनके पैरों के पास है लक्ष्मी जी सदेव विश्नु के पास होती है वेद व्याजी लिखते है विश्नु हो पादे सदा सिता लक्ष्मी ही इतना ही नहीं वेद व्यास जी तो आगे जाके ये भी कहते है कि लक्ष्मी जी का यह व्रत है कि वो सदेव, that means all the time, विश्णु जुके पास ही रहेगी. आप वेद व्यास जी के बचन देखें. लक्ष्मियाहा व्रतम सदातु विश्णु हो देए तस्मिन समीपे स्थानम सम प्रणिश्यती. तो यदि हमें लक्ष्मी चाहिए, तो हमें विश्णु जैसा बनना होगा. If you want Lakshmi, be like a विश्णु. ये सास्तर की स्पस्ट समझ है. अब विश्णु बनना अर्थात किस तरह का बनना? या किस तरह की कॉलिटीस हमारे में होनी चाहिए? वह समझने के लिए हमें विश्णु शब्द का सही अर्थ समझना होगा. विश्णु शब्द विश्णु रूट या धातु से आया है, जिसका अर्थ है to enter or to prevail. विश्णु पुरार में सफस्ट श्लोक है, यस्माद विश्वमिदम सर्वम तस्य शक्ता महात्मनह तस्माद देव उच्यते विश्णु हूँ विश्धातो प्रवेशनात. इस श्लोक को डिटेल में समझे, उससे पूर्व आदी शंकराचारिया जी ने विश्णु सहस्त्र नाम के भाष्य में विश्णु की जो व्याख्या की है, वो भी समझनी होगी. वेवेश्टी, व्यापनोती इती विश्णु हूँ. अब इन दोनों व्याख्याओं का अगर हम डिकोड करें, तो ये समझ में आता है कि जो व्यक्ती, वो जो भी कर्म कर रहा है, उसमें प्रवेश कर दे, तोटल इन्वॉल्मेंट के साथ, डेडिकेशन के साथ कर्म करें. स्किल सेट उसके पास हो, यदि न हो तो वो स्किल सेट को डेवलोप करें, और इन्वॉल्मेंट के साथ वो कर्म करें. यहाँ एक प्रारम भी करत हो गया. अगर डिटेल में देखें तो ये समझ में आता है कि सिर्फ अपने बारे में न सोचते हुए, सब के बारे में सोचे ब्राड विजन रखें, ग्लोबली थींक करें, सब को लाव हो, उस तरह से ऑपरेट करें, वो विश्नु है. तो दोनों व्याक्षाओं को मिलाके, अगर हम समझें, तो यदि मैक्सिमम लोगों को लाव हो, उस तरह से ग्रेटर गुड के लिए ब्राड विजन रखें, जब कोई भी वैक्ति काम करता है, या ओपरेट करता है, तो वह विश्नु की फ्रिक्वेंसी को टैप करता है, और श्रिमत भागवत के उपर इटिका लिखी गई है, उसमें सुत्र समझाते हुए ऐसा स्पस्ट कहा गया है, कि इप यू वांट लक्ष्मी, बी लाएक के विश्नु, इस सुत्र को यहाँ पर प्रस्तूत करके, मैं मेरी वानी को विराम दूगा, लेकिन एक बात तैर है, काम करता है, इन्वॉल्मेंट के साथ काम करता है, उस तरह के व्यक्तियों विश्नु की फ्रिक्वेंसी को टैप करते हैं, और जैसे ही आप विश्नु की फ्रिक्वेंसी को टैप करोगे, लक्ष्मी जी आपके पास अपने आप चली आएगी, लक्ष्मिम विश्नु पुतिम भवती इच्छशी तो ऐसी इश्वर की को प्रातना करके मैं मेरी वानी को विराम दूगा कि हम सब इस तरह की विश्णु की फ्रिक्वेंसी को टैप करें ब्रॉडर विजन से काम करें इन वॉल होके काम करें तो लक्षमी जी हमारे पास अपने आप आजाएगी शुभम भवतु प्रणाम